हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। तो बच्चों आज हम लोग class 9th की worksheet नंबर 41 करेंगे, जो कि science की worksheet है। चलिए शुरू करते हैं। ये worksheet हमारी ये भी forces and laws of motion पे है, यानी कि चैप्टर 9 पे, और इसका जो टॉपिक है वो है थर्ड लॉ ऑफ मोशन। देखिए हमने लास्ट क्लास में सेकंड लॉ ऑफ मोशन के बारे में किया था, आज हम लोग थर्ड लॉ ऑफ मोशन के बारे में करेंगे। तो कहानी देख लेते हैं पहले हम लोग। सबसे पहले जिज्ञासा दीदी, ज्ञान पूछता है, जिज्ञासा दीदी you told me that force always exist in pairs. आपने मुझसे कहा था कि फोर्स हमेशा पेयर्स में होती है, that work in opposite direction, जो कि अपोजिट डायरेक्शन में वर्क करती है, ऑन टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट, किसी दो वस्तुओं पर। But why is it so, लेकिन ऐसा क्यों है? तो उसकी दीदी उसे आंसर देती हैं। तो बच्चों एक चीज़ और, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें, ठीक है। ज्ञान इज ज्ञान, it is true that force always exist in pair and both opposite each other. ज्ञान ये सच है कि फोर्सेस हमेशा पेयर में एग्जिस्ट करती हैं और वो एक दूसरे की अपोज करती हैं। This is an accordance with the third law of motion. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे third law of motion apply होता है। According to third law of motion, when the object exert a, when the object exerts a force on another object, जब कोई भी ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पे फोर्स एक्सर्ट करता है, the second object also exert a force back on the first object. तो जो सेकंड ऑब्जेक्ट है वो भी फर्स्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करता है। These two opposing forces are equal in magnitude but opposite in direction. और ये जो दोनों फोर्स होती हैं उनका मैग्नीट्यूड जो होता है वो इक्वल होता है, लेकिन डायरेक्शन अपोजिट होती है। फोर्स मैग्नीट्यूड मीन्स यहाँ पे होता है वैल्यू, मीन्स अगर मान लो किसी के ऊपर आप 10 न्यूटन की फोर्स लगा रहे हो तो वो भी आपके ऊपर 10 न्यूटन की फोर्स लगाएगा, लेकिन वो अपोजिट डायरेक्शन में होगी। First force is called as an action and the second force is called an reaction. यानी कि फर्स्ट फोर्स यानी कि जो पहला पर्सन या कोई भी पहली ऑब्जेक्ट जो फोर्स लगाएगी उसे हम लोग क्या कहेंगे, एक्शन कहेंगे, और उसके बदले जो उसके ऊपर फोर्स लगती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, रिएक्शन कहते हैं। Example, when we kick a football we apply force on it, sorry we apply action force on it. अगर हम लोग किसी फुटबॉल को किक करते हैं तो हम उसके ऊपर एक्शन फोर्स अप्लाई करते हैं, ठीक है। It is it due to which it moves away, इसकी वजह से ये मूव करनी चालू कर देती है। But at the same time, लेकिन उसी समय the footballer also applies the same force on our foot, और जो फुटबॉलर होता है उसके पैर पे भी क्या होता है, फोर्स अप्लाई होती है, due to the due to which we may get hurt और फील पेन, जिसकी वजह से हमें दर्द भी होता है और हमें चोट भी लग सकती है। फिर के अगर देखिए, अगर आप किसी फुटबॉल को मार रहे हो तो जाहिर सी बात है कि उसकी वजह से आपको भी थोड़ा बहुत हर्ट होगा, ठीक है। Third law of motion, To every action there is equal and opposite reaction and they act on two different bodies. यानी कि किसी भी क्रिया की एक बराबर या विपरीत प्रतिक्रिया होती है जो कि दो बॉडीज़ पे लगाई गई होती है, दो वस्तुओं पर लगाई गई होती है। जैसे यहाँ पे एक और एग्जांपल है, let us consider two spring balance. हमने दो स्प्रिंग बैलेंस ले लिए जिससे वजन मापा जाता है एंड कनेक्टेड टुगेदर, जैसे इन्हें दिखा रखा है कि हमने इसे कनेक्ट कर दिया, ठीक है। Fix the upper end of spring balance A to to a fix end of the table और वॉल, यानी कि जो आपका स्प्रिंग बैलेंस ए है उसको आप क्या करो, दीवार से लगा दो, और जो स्प्रिंग बैलेंस का दूसरा हिस्सा है उसको आप क्या करो, एक दूसरे स्प्रिंग बैलेंस से खींचो, यानी कि बी स्प्रिंग बैलेंस से खींचो, तो आप क्या देखोगे कि दोनों में जो रीडिंग है वो सेम आएगी, ठीक है। We notice that the reading of force यानी कि weight in both balances is same but in opposite direction, लेकिन क्या होगी, अपोजिट डायरेक्शन में होगी। In this setup the amount of action force applied by A on B is equal to the reaction for applied by A on B, यानी कि वही है कि जो ए बी के ऊपर अगर फोर्स लगाता है तो अपोजिट डायरेक्शन में होगी, ठीक है। ज़्यादा कुछ इसमें एक्सप्लेन में नहीं है। आगे हम देखते हैं some daily uses of third law of motion. कुछ डेली यूजेस हैं, इसको भी बच्चों आपको क्वेश्चन में भी पूछ सकता है, ठीक है। तो डेली यूजेस के क्वेश्चन है, क्या है first question, get harmed when player collide each other in the game. कोई भी खेल खेलते समय क्या होता है, खिलाड़ी आपस में टकरा जाते हैं जिसकी वजह से उन्हें चोट लग जाती है। तो ये क्या है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन का एक एग्जाम्पल है। सेकंड है आपका, can we able to walk on a path, क्या हम एक रास्ते पे चलने के लिए एबल होते हैं? तो हाँ, क्योंकि जब हम चलते हैं तो हमारा पैर जो है वो ग्राउंड की तरफ फोर्स लगाता है, नीचे की तरफ, ठीक है, और जो ग्राउंड है वो अपवर्ड फोर्स लगाती है जिसकी वजह से हम लोग आसानी से चल सकते हैं। तीसरा है recoiling of gun when bullet is fired from it. गोइल जो होती है पीछे की, सॉरी गन जो होती है वो पीछे की तरफ झटका मारती है जब उसमें से गोली चलाई जाती है। तो ये भी क्या है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन का एग्जाम्पल है। फोर्थ है आपका moving a rocket in forward direction on ignition. जब भी रॉकेट के अंदर मतलब आग लगती है नीचे से तो वो हमेशा आगे की दिशा में जाता है। ये भी थर्ड लॉ ऑफ मोशन का ही एग्जाम्पल है। फिफ्थ देखिए, the boat moves backward when sailor jumps in forward direction. जब भी कोई सेलर है अगर वो आगे की डायरेक्शन में कूदता है तो जो बोट है वो पीछे की डायरेक्शन में भागने लग जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका bouncing back of player by trampoline when he jumps on it. जब भी कोई प्लेयर ट्रैम्पोलिन के ऊपर जंप करता है, यानी कि देखिए इसके ऊपर कूदा जाता है, तो हमेशा क्या होता है, बाउंस बैक होता है, यानी कि हमेशा ऊपर जाता रहता है जितनी बार वो उसके ऊपर कूदेगा। सेवन्थ है the ball gets reflected back when hit on a ball. जब भी आप किसी बॉल को अगर दीवार से, दीवार के ऊपर फेंकते हो तो क्या होगा, बॉल टकरा के वापस आएगी, ठीक है। इसी से रिलेटेड हमें कुछ क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं, हम लोग क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों।
तो ये हमारा Worksheet नंबर 41 का क्वेश्चन नंबर 1 है, write the third law of motion. हमें फर्स्ट क्वेश्चन में बोला गया थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या होता है, तो आपकी वर्कशीट में ही इसका answer, to every action there is an equal and opposite reaction and they act on two different bodies, यानी कि हर एक क्रिया की एक बराबर या विपरीत प्रतिक्रिया होती है जो कि विपरीत दिशा में होती है। ठीक है, और क्या कहते हैं इसके अंदर दो बॉडीज होना जरूरी है। Next question, shall we ever able to write if the force we apply on pen is not reverted back by the paper, why? क्या हम कभी लिखने के योग्य होंगे अगर कोई किसी पेन को अगर हम लोग दबा के पेपर पे लिखते हैं, क्योंकि हम लोग फोर्स अप्लाई करते हैं पेन के ऊपर तभी हम लोग लिख पाते हैं ना। अगर वो फोर्स जो है रिवर्ट बैक हो जाए यानी कि रिवर्स हो जाए तो क्या हम लोग पेपर पे लिखने के योग्य होंगे? तो आंसर है नो। एक्सप्लेनेशन क्या दोगे इसका? We will not able to write if the force we apply on the pen is not revert back. अगर जो हम भी हम लिख रहे हैं कि फोर्स जो होगी हम अप्लाई कर रहे हैं वो रिवर्ट बैक नहीं होती by the paper, because if paper will not reverted then the ink present on the paper will not print on it. तो क्या होगा, जो भी हम लिखेंगे उस पेपर के ऊपर तो वो उसके ऊपर प्रिंट नहीं होगा। Next question, why does a soldier hold rifle on his shoulder? So एक कोई भी सोल्जर है तो वो अपनी राइफल को अपने कंधे पर क्यों रखता है गोली चलाने से पहले? Holding the gun tightly on the shoulder help to absorb most of the force generated by the recoil. ठीक है, क्या होता है कि बंदूक पीछे की तरफ झटका मारती है और कंधे पे बंदूक इसलिए लगा लेते हैं ताकि थोड़ा सा बहुत अमाउंट में जो फोर्स है वो उसको एब्जॉर्ब कर ले जो उनका शोल्डर है। Allowing the shooter to steady in his shot, यानी कि इसकी वजह से जो शूटर होता है गोली चलाता है वो अपनी जगह पे भी खड़ा रहता है, है ना। And also to remain standing means अपनी जगह पे खड़ा रहने में मदद उसे करता है और उसका निशाना जो है वो सीधा लगे। Next question, write 3 uses of third law of motion in our daily life. अभी आपको पढ़ाया था मैंने। फर्स्ट है the ball get reflected when hit the wall, second है able to walk on path, third है get harmed when players collide each other. And last question is explain the process of walking with the with the help of Newton's third law of motion, यानी कि न्यूटन के तीसरे नियम से हमें बताना है कि हम लोग किस प्रकार चलने की प्रक्रिया करते हैं। तो इसका आंसर होगा बच्चों, Newton's third law state that every action has an equal and opposite reaction, यानी कि न्यूटन का थर्ड लॉ कहता है कि हर एक क्रिया की विपरीत प्रतिक्रिया होती है बराबर। This is relevant to walking because when you put your foot on the ground, क्योंकि जब आप अपने पैर ज़मीन पे रखते हो you are applying a force on it, आप उस ज़मीन के ऊपर फोर्स लगा रहे होते हो। इन डूइंग दिस, ऐसा करते समय the ground also actually applies an equal force, ground भी क्या करता है, एक इक्वल फोर्स लगाता है आपके फुट के ऊपर अपोजिट डायरेक्शन में और आपको फॉरवर्ड यानी कि आगे की तरफ क्या कर देता है, पुश कर देता है। Thank you for watching the video बच्चों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी then like, subscribe and share this video.